Hello students, good morning. So today we shall study reference to the context of the lines for oft when on से लेकर and dances with the daffodils. तो इसका जो रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट होगा वो इस तरह से होगा। These lines have been taken from the poem Daffodils written by William Wordsworth. तो ये लाइन जो है ये पोइम है डैफोडिल्स जिसे विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा है, उससे ली गई हैं। The poet William Wordsworth is a high priest of nature. तो ये पोइट जो थे विलियम वर्ड्सवर्थ, ये नेचर के बहुत बड़े पुजारी थे, ये प्रकृति की पूजा किया करते थे। He describes that nature is a store house of joy, और उन्होंने इस बात की व्याख्या की है कि नेचर जो है ये खुशियों का भरा एक बड़ा खजाना होता है। And if we see a beautiful scene in nature it gives us happiness for a long time. और अगर हम नेचर में जाके कोई बहुत सुंदर प्राकृतिक नज़ारा देख लेते हैं तो वो प्राकृतिक नज़ारा जो है हमें बहुत लंबे समय तक खुशियाँ देता है और उस प्राकृतिक नज़ारे को भूलना बहुत मुश्किल हो जाता है। Now its explanation is, the poet once saw around 10,000 golden daffodil flowers dancing and fluttering in the cool breeze near the lake in a beautiful valley. तो एक बार कवि ने क्या किया, वो घूमने गए, एक बहुत सुंदर घाटी में वो घूमने गए। वहाँ पे उन्होंने लगभग दस हज़ार सुनहरे डैफोडिल फूल देखे और वो जो है ठंडी हवा में डांस कर रहे थे और झूम रहे थे और वो एक झील के किनारे थे। देन ही रिटर्न्ड होम, और उस सुंदर नज़ारे को देखने के बाद कवि वापस अपने घर आ गया। Now often he lies on his couch in a sad और टायर्ड मूड। अब अक्सर ही ऐसा होता है वो अपनी चारपाई पे, काउच मीन्स चारपाई, अपनी चारपाई पे वो लेटा हुआ होता है और उसका मूड काफ़ी उदास होता है या वो काफ़ी थका हुआ होता है। उसके बाद क्या होता है, the joyous scene of daffodils flashes upon his mind. तो उसने जो सुंदर नज़ारा, खुशियों भरा नज़ारा देखा था डैफोडिल्स का, वो नज़ारा उनके दिमाग में तैर जाता है। उस सुंदर प्राकृतिक नज़ारे की उन्हें याद आ जाती है। And it fills his heart with happiness, और उससे उसका दिल जो है वो खुशियों से भर जाता है। And he forgets all his sorrows, और वो कवि जो है अपने सभी दुखों को भूल जाता है। In his loneliness the poet's heart also starts dancing with the daffodils. और जब भी वो अकेला होता है कवि, तो उसके अकेलेपन में उसका जो हृदय है वो भी उन डैफोडिल्स के साथ नाचने लग जाता है, यानी उसका हृदय भी खुशियों से भर जाता है। And this is the very unique pleasure which nature can give to the human beings. तो एक बहुत ही यूनिक एक खुशी होती है जो केवल प्रकृति ही इंसान को दे सकती है। और यहाँ पे हमारा ये लेसन क्लोज हो जाता है। Thank you so much for watching. Please like and subscribe my channel.